कर दोस्तों मैसेज आप सभी को मिल चुका है मैसेज में क्या लिखा है यह भी आप पढ़ चुके हैं अब सबसे जुरुरी बात यह है कि कंपनी वापिस आए गया नहीं आएगी मैसेज आपने पढ़ लिया कि कंपनी काउंट्स प्रीज चल रहे हैं बिलकुल चल रहे हैं दोस्तों और आपने भी सुना होगा और बहुत साथ लीडर्स ऐसे बोलतें कि एक पी कंपनी वापिस नहीं आएगी लेकिन दोस्तों मुझे विश्वास है और हमारी टीम को विश्वास है कि कुछ पॉइंट्स के बारे में डिसक्रस करते है है दोस्तों काऊंट्स की क्तों सब्सक्रस करना को चोटी बात नहीं है दोस्तों कंपनी की मेंजमेंट कीम सामने थी कंपनी के ऑफिसे बहुत सारे ओपिसे खुले थे और दोस्तों अब ये मुझे नहीं पता कि दिखा सकते हैं नहीं दोस्तों आप सभी को पता है कि इससे पहले Hyperverse Company है वहाँ पर विड्रोल्स रुके हुए हैं हमारी टीम भी Hyperverse Company में काम करती है मैं भी काम कर रहा हूँ वहाँ पर भी जो है कुछ positive response नहीं मिल रहा है और आप इस बात का एक बात सोची आपकी हमारी जो टीम है क्योंकि एक जो लीडर होता है दोस्तों वो टीम से होता है मेरे जो चैनल है वो आप सभी का चैनल है आप सभी से मैं हूँ आप सभी जो subscribe करते हैं अपना प्यार देते हैं comments करते हैं कुछ बताते हैं मुझे क्या गलत है क्या सही या फिर मैंने कुछ बोला तो वो एक परिवार की तरह है ऐसे ही अगर हमारे investors का लोस होता रहा तो आगे चलके कैसे हम काम करेंगे कैसे सर्वाइव करेंगे मार्केट में दोस्तों network marketing industry बहुत अच्छी industry है और इसमें इस तरह के अगर यह company scam करते हैं क्योंकि बहुत सारी investment करते हैं leaders को अपना पैसा लगाते हैं अपने future को लेकर अपने बच्चों के future को लेकर को अपनी salary में से पैसा बजाता है कोई जो है उदार भी लेते हैं कुछ ब्याज भी लेते हैं कुछ ऐसा करते हैं market risky है दोस्तों जरूर risky है और मेरे चैनल पर बताई गई कोई भी अगर company है तो उसमें जहां तक मेरी knowledge है जहां तक हमारी team की knowledge है वह हम पूरा research करके ही करते हैं hyperverse में ताजा ताजा जो है withdrawal रुके थे और बहुत सारी परेशानी चल रही थी उसके बाद किसी company को select करना बहुत बढ़ा challenge था तो हमने अपने level पर सब कुछ सोच समझ कर किया था दोस्तों हमने मैंने जहां idea लगाई थी वह अच्छे leader है और वह जो लीडर है जो मलेशिया में event हो रहा था उस event के Asia के coordinator थे वह उन्होंने बताया कि हमने मलेशिया के जो है ministers को invite किया गया था गोर्मेंट के ministers को मंतरियों को वहाँ पर invite किया गया था दोस्तों उस event में बहुत बड़ा event होने वाला था और event अगर होता तो दुनिया देख है कि एक हादसा हुआ है और अभी भी देखे दोस्तों एफ़ीपी कंपनी के पर रिष्वास किजिए management जो टीम है कंपनी की वह कहीं ना कहीं सही है और एफ़ीपी कंपनी का सबसे बड़ा point जो हमें market में किसी भी कंपनी में नहीं वह यह लगा था कि आप इसमें अपनी दाला और आप उसको निकाल सकते हो अगर आपने आज डाला तो आप कल निकाल सकते हो इसमें आप कंपनी जो है बहुत बड़ी स्पोंसर थी तो बहुत सारी चीजें हैं जो एक पीपी कंपनी में अच्छी थी कंपनी में का business plan भी बहुत अच्छा था और बहुत सारे rumors चल किया है कंपनी अब वापिस नहीं आएगी किसी इंडियन लीडर के द्वारा चलाई जा रही थी वह जो management team हो नहीं थी कुछ और कि बहुत सारी चीजें सुनने को मिल रही है और ऐसा दोस्तों है कंपनी का जो ट्यासी का address है उसको हमने चेक करवाया वह साइट है कौन सी जि स्थान में हमारे लेडर हैं मेरी टीम में तो नहीं है वैसे मेरे दोस्त हैं उन्होंने पता करवाया था जैपी जो एसी है है वो इंडिया के ही है और उन्होंने उनके कुछ संपाट उनको जानते थे नहीं पता करवाया कि company का जो account है वहां पर जो fund है वो account freeze है दो और फंड ऐसे की ऐसे रखा हुआ है तो यह कुछ चीजे हैं पता लग रहे हैं अब इनका प्रूफ तो नहीं है मेरे पास लेकिन हम भी मार्केट में पता कर रहे हैं इदर उदर से सारा सब कुछ लगे हुए दोस्तों क्योंकि आप सब हैं तो हम हैं वरना आपके भी नाम क्या है अगर कर इसी तरह mice शृट करेंगे कैसे लोग विश्तों करेंगे और मैं कोशीश करता हूँ कि मेरे त्रौर्व में अच्छा प्रोफाल था और सब कुछ और इस तरह की sc जो next वीडियो बहुत ही जल्दी मैं वीडियो लेकर आँगा और उसकी situation के बारे में भी आपको जरूर बताँगा दोस्तों अभी भी हम team को पूरा support कर रहे हैं और FEP company के ओपर जरूर विश्वास रखे दोस्तों FEP company जरूर वापिस आएगी अब FEP company जो जहां तक हमारी जानक होगा दोस्तों और वापिस आने के बाद मार्केट ये रिस्की है बहुत सारी लीडर्स ने अगर इन्वेस्टमेंट ऐसी कंपनी जो में कोई भी करता है दोस्तों तो फ्यूचर में ध्यान रखें इतनी इन्वेस्टमेंट कीजिए कि अगर कुछ भी इस तरह की problem हो तो यहाँ ध्यादा जाता है मूटिवेशन में आकर वह जहाँ इन्वेस्टमेंट करते हैं । मैं ध्यान रखता हूं दोस्तों और मोटिवेस्टें के कंपनी का अधिकिस करना ही पड़ता है वीडियो बनाते हुए और प्लान दिसकर्ष करते हुए तो प्लान में जो बताया करते हैं तो और ज्यादा इस तरह का मोटिवेशन नहीं देते हैं कि आप यहां पर पैसा लगाओगे तो क्रोड़ पती बनाओगे इस तरह की चीज़े नहीं है बाकि एक मार्केट यह क्रिस्की मार्केट है जब आपका जो फंड है फंड को फंड को लेकर भी बहुत ज्याद अपना ध्यान से आप अपना डिसीजन लीजेगा और जो आपका फंड है अभी कंपनी क्या मतलब रूल रेगुलेशन लेकर आएगी थोड़ा बहुत कुछ चेंड हो सकता है वो आमें पता नहीं है कंपनी आने के बाद ही पता लगेगा तो जहां तक मुझे लगता है दोस कर रहे हैं कि कुछ पता चले कुछ पॉइंट से जो मुझे लगता है कि हां कंपनी वापिस आएगी दोस्तों कंपनी को वापिस वापिस आना भी चाहिए बहुत प्रेसा नहीं चल रही है बहुत भी वृद्ट मुश्गिल का वक्त है और पैससा सबी ने लगा था अपने बचों के के लिए अपने के लिए और सभी ने प्रेसा मतलब सभी को पीद आने हैं अगर इतने ही जभाद करते हैं इसी तरह से हमारी बनती है काम चलता और इस तरह की चीजै की चीज़ें नहीं होना चाहिए और इसża लेंट ज़ुचिजन करूंगा इसola की चीज़्ां करें तो क्या करना चाहिए फिर कोई कंपनी चल रही है तो उसमें लिए हैं रखना, हमारी बेकप कुछ भी पता चले तो उतना ही फंड उतनी ही इन्वेस्टमेंट आपकी जेगा कि आप कुछ समय के लिए अगर किसी भी तरह की प्रोब्लम होता आप उस फंड को होल्ड कर सके तो दोस्तों अभी लगातार कोशिश कर रहे हैं जैसे कुछ और पता लगेगा तो दोस्तों जर भी आप सबी को पता है चैनल के उपर है जरूर बताएं दोस्तो साथ रहें एक रहें और विश्वास रखी एक समय कंपनी के उपर अभी सब कुछ खतम नहीं हुआ है दोस्तों अभी सब कुछ समय का मैसेज आया है चानती रखिए कुछ ना कुछ ज़रूर होगा कुछ ना क्या पता है मैं आपके साथ डिसकस करूँगा और वडियो क्यों नहीं बनाई मैंने हाइपर वैसी जरूर बता हूँ और उस्टो कीसी लगी मुझे जरूर बता एग जरूर बता है और हैं इसारी क्रें प्ता तो बहुत हो दो सकरी पाए कि करेति हैं को पता चले और अगर पोजिटिव कुछ पता लगता तो वो भी मुझे जरूर बता है दोस्तों तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बने रहे हैं हमारे साथ और मिलते हैं के लिए वीडियो में वीडियो देखने लिए आपका पहुत बहुत न्यवाद जैहिंद वंदे मातरम नमस्ते इंदिया